Hello everyone, welcome to my kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर पुलाव। ये पुलाव पाँच से दस मिनट में बन जाता है। जब भी आपको भूख लगी हो और आपको कुछ खाने का मन करे तो आप फटाफट से ये पुलाव बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने ये कुकर गरम कर लिया है। इसमें एक चम्मच तेल डाल दिया है। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तेल थोड़ा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें एक चम्मच जीरा डाल रही हूँ। थोड़े खड़े मसाले लिए हैं, लौंग है, दालचीनी है, एक स्टार फूल है, तेज़पत्ता है, दो तीन करी पत्ते हैं और एक हरी मिर्च डाली है। मसालों को थोड़ा भुनेंगे पाँच मिनट तक। यहाँ पर मैंने एक कटोरी मटर लिए हैं। मटर को थोड़ा सा भून लेंगे। यहाँ पे मैंने ये फ्रोज़न मटर ली है। आप फ्रेश मटर का यूज़ भी कर सकते हैं। ये देखिए मटर अच्छे से भुन चुके हैं। यहाँ पर मैं एक से डेढ़ कटोरी पानी डाल रही हूँ, क्योंकि इसी कटोरी से मैंने एक कटोरी चावल लिया है। पानी को थोड़ा सा उबलने देंगे। एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। ये पुलाव बहुत ही फटाफट बन जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है और बच्चों को काफ़ी पसंद आता है। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करें और सब्सक्राइब करें और ये मटर पुलाव एक बार ज़रूर ट्राई करें। पानी उबल चुका है। अब मैं यहाँ पर चावल डालूँगी। यहाँ पर मैंने एक कटोरी चावल लिए थे और इन्हें अच्छे से धो लिया है। इसे अच्छे से हम हिलाते रहेंगे। इसे दो मिनट तक अच्छे से उबलने देंगे। पानी थोड़ा सा उबल चुका है। अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और एक सीटी ले लेंगे और बंद कर देंगे। एक सीटी के बाद गैस बंद कर देना है। ये देखिए हमारी सीटी हो चुकी है। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। ये देखिए हमारा पुलाव बनकर तैयार है।